तो आज की वीडियो में हम लोग करेंगे google adsense का टैक्स मैनेजमेंट कि किस तरीके से हम टैक्स को मैनेज कर लेते हैं। तो आपको ये नोटिफिकेशन ज़्यादातर देखने को मिलता होगा, तो आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा यहाँ पे एड टैक्स इन्फो। तो आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपको स्टार्ट फॉर्म करना है। तो यहाँ पे एक फॉर्म होगा, इसको आपको फिल करना पड़ेगा। तो ये आपसे पूछ रहा है कि आप इंडिविजुअल हो या एक कंपनी हो। तो आप इंडिविजुअल के लिए अगर आपकी आईडी है तो आप इंडिविजुअल सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद आप नेक्स्ट कर देंगे और आप एक एक स्टेप पूरा दिखेगा ताकि कोई स्टेप मिस ना हो। उसके बाद ये आप लोगों से पूछता है कि are you citizen of US citizen, मतलब यूएस के रहने वाले हो क्या? तो नहीं, तो आपको नो करना है और आप इंडिविजुअल आइडेंटिटी हो, इसको इंडिविजुअल कर देना है। उसके बाद तीसरा ऑप्शन आता है, फिर ये आपसे दो क्वेश्चन पूछता है, तो आपको फर्स्ट वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। इसका मतलब होता है कि हम यूएस के इंडिविजुअल नहीं है, ना हमारा यूएस के टैक्स से कोई नाता है। अगर हम फर्स्ट वाला सेलेक्ट करते हैं तो इसका मतलब ये होता है। तो हम जैसे ही इसे सेलेक्ट कर लेंगे उसके बाद हम नेक्स्ट ऑप्शन पे जाएंगे। तो मैंने ऑप्शन सेलेक्ट करा, अब मैं नेक्स्ट कर देता हूँ। तो आप लोगों को और ऑप्शन देखने को मिलेंगे। छोटा मोटा प्रोसेस होता है जिसे आप कंप्लीट कर लेंगे तो आपको ये आगे प्रॉब्लम नहीं आएगी। इसके बाद यहाँ जो डी नेक्स्ट ऑप्शन होता है डीबीए, तो आपको इसको खाली छोड़ देना है, आप में आपको इसमें कोई एंट्री नहीं करनी है। उसके बाद ये कंट्री पूछेगा, तो कंट्री आपकी इंडिया है तो आप इंडिया सेलेक्ट कर सकते हैं। आपकी जो भी कंट्री है आप उसे सेलेक्ट करेंगे। जैसे मैं कंट्री सेलेक्ट कर लेता हूँ उसके बाद मैं नेक्स्ट ऑप्शन पे जाता हूँ। तो यहाँ पे कुछ वो आर्टिकल पूछता है, तो मैं फर्स्ट वाले में सेलेक्ट करता हूँ आर्टिकल सेवन पैराग्राफ वन, जीरो परसेंट टैक्स करके मैं नेक्स्ट कर देता हूँ। उसके बाद वो पूछता है मोशन पिक्चर एंड टीवी का जो आर्टिकल है वो सेलेक्ट करना है, तो उसमें सबसे मिनिमम जो आर्टिकल टैक्स पे होगा वो फिफ्टीन परसेंट ही है, तो मैं फिफ्टीन परसेंट सेलेक्ट कर दूंगा। फिर मैं आगे बढ़ूंगा तो यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन देखने को मिलेगा, उस पर टिक करने के बाद मैं नेक्स्ट ऑप्शन पे जाऊंगा। तो यहाँ पे भी मुझे सेम सेलेक्ट कर लेना है, जो फर्स्ट वाला ऑप्शन होगा वो, और इसका भी मिनिमम फिफ्टीन परसेंट है तो मैंने सेलेक्ट कर लिया। फिर मैं नेक्स्ट कर देता हूँ। तो नेक्स्ट में आपको अगला इंटरफेस देखने को मिलेगा, इसमें कुछ मल्टीपल क्वेश्चंस और होंगे जो आपको करने, जैसे इसमें मैं नो सेलेक्ट कर देता हूँ और सर्टिफाई करके नेक्स्ट कर देता हूँ। फिर मुझे ये है ना कुछ डॉक्यूमेंट सिग्नेचर करने को बोलेगा, मतलब कुछ डॉक्यूमेंट्स होंगे तो मुझे टर्म्स एंड कंडीशन होगी, उनको एक्सेप्ट करना है, डॉक्यूमेंट को साइन करना है। तो मैंने जैसे अभी एक्सेप्ट करा, उसके बाद मैं इसे नेक्स्ट कर देता हूँ। इसके बाद ये मुझे सारे फॉर्म बता रहे हैं जो जो मैंने अभी तक भरे हैं उन सबका ये पीडीएफ अगर मैं चाहूँ तो डाउनलोड करके भी रख सकता हूँ, अगर मुझे इन फ्यूचर ज़रूरत पड़ती है तो। इसके बाद I confirm करके ये सारे फॉर्म को मैं कंफर्म करता हूँ, मैं नेक्स्ट कर देता हूँ।
तो जितने भी आर्टिकल और सेक्शन जो सेलेक्ट करे थे वो सारे यहाँ सामने देखने को मिल रहे हैं। इसके बाद सबसे नीचे एक लास्ट ऑप्शन बचा है, उसके बाद मैं यहाँ पे डिक्लेरेशन दे देता हूँ। डिक्लेरेशन देने के बाद मैं सर्टिफिकेशन दे देता हूँ कि हाँ मैं सर्टिफाई करता हूँ और इसके बाद इसको पूरा फिल कर देता हूँ। जैसे यहाँ पे जो ऑप्शन बचे थे लास्ट के वो कंप्लीट करने के बाद मेरा फॉर्म पूरा कंप्लीट हो चुका है। तो आप भी इस तरीके से अपने फॉर्म को भर सकते हैं एंड सबमिट कर सकते हैं। इसके बाद ये ऑप्शन आप लोगों को देखने नहीं मिलेगा। ये पंद्रह से बीस मिनट बाद अप्रूव हो जाता है, कभी कभी ट्वेंटी फोर आवर्स भी ले लेता है, बट हाँ अप्रूव जरूर हो जाएगा।